नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको बंद कान की समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। अक्सर जब हम किसी पहाड़ों पर या फिर हवाई यात्रा पर जाते हैं तो इससे हमारा जो कान होता है वो बंद हो जाता है। इसके अलावा सर्दी जुकाम की वजह से, साइनस इन्फेक्शन के कारण, पानी चले जाने के कारण, वैक्स जमने की वजह से या फिर कान के अंदर की नलियों के बंद होने की वजह से भी कान बंद हो जाता है। कान बंद होने की वजह से कभी-कभी बहुत दर्द का सामना भी करना पड़ता है और इससे सुनने की क्षमता भी बाधित होती है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लाई हूँ जिन्हें अपनाकर आप इस समस्या से राहत पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। दोस्तों, इसे जानने से पहले एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, सबसे पहले के नुस्खे को इस्तेमाल करने के लिए धीमी आंच पर एक बर्तन में दो चम्मच सरसों का तेल रख दीजिए और उसमें लहसुन की दो कली और चार पत्ती नीम की डालकर इसे तब तक गैस पर रखें जब तक कि इसमें गार्लिक काला ना हो जाए। जब लहसुन की कली काली हो जाए तो इसे हल्का ठंडा होने के लिए रख दीजिए। हल्का ठंडा होने के बाद इसे छान लीजिए। फिर कॉटन की मदद से दोस्तों इस तेल की दो बूंदें अपने बंद कान में डालकर सो जाइए और फिर सुबह उठकर रुई से कान को साफ कर लीजिए। दोस्तों, अगर आप तीन से चार दिन लगातार इसका इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगला नुस्खा जो मैं आपको बताने वाली हूँ, इससे ना सिर्फ आपका बंद कान खुल जाएगा, बल्कि अगर आपको कान बजने या फिर कान में सीटी जैसी आवाज़ सुनाई दे रही है तो वो भी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इसके लिए एक चम्मच लहसुन के रस में एक चुटकी हल्दी मिलाकर तैयार किए हुए रस की दो दो बूंदें रात को सोने से पहले अपने कान में डालिए। इससे कान का बजना और बंद कान बहुत जल्दी खुल जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।